राधिक्रिष्णा दोस्तो स्वागत थे आपका हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशना लड़ा में दोस्तो हम लोग बिहार असस्ती का प्रैक्टिस सेट देख रहे थे जिसमें हम लोगों ने सेट नमबर बन को कभर किया आज के सेट में हम लोग सेट नमबर दो को देखे कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को पैस कीजिए ताकि हमारी सारी महत्यूपन वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेटन को आज का पहला प्रश्न है खानवा का यूद डैस और राना संगा के बीच लड़ा गया था तो दोस्तों खानवा का यूद बावर और राना संगा के बीच लड़ा गया था और ये कब लड़ा गया था तो 17 मार्च 1527 इसभी को लड़ा गया था खानवा का यूद जिसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बाबर और राना संगा के बीच अगला कुश्चन है और अरंग्जेव ने डैस की अबधी के दोरान मोगल सासक पर सासन किया तो दोस्तों और अरंग्जेव 1658 से 1707 इसवी के बीच सासन किया और अरंग्जेव ने अपना राज्यावी से एक दो बर करवाया था पहली बार करवाया था 1658 में और दूसरी बार 1669 में इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1658 से 1707 इसवी अगला कुश्चन है यूस यानि यूनाइटेड इस्टेट का राश्ट्य खेल कौन सा है दोस्तों बेस्बॉल यूनाइटेड इस् बी हो जाएगा अगला कुश्चन है भारतिय समविधान के निमलिखित अनुछेद में से कौन सा राश्ट्य अनुसूचित जाती से संबंधित है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अनुछेद 338 जबकि 338 के ए में अनुसूचित जन जाती का वर्नन दिया ग हुआ है अगला कुश्चन है भारत की अकास्मिकता निधी का संरक्षक कौन होता है तो दोस्तों राश्टपती होता है भारत का अकास्मिक निधी का संरक्षक इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा अगला कुश्चन है भारतिय राष्ट्य कॉंग्रेस का लाहोर अधिवेशन कब आयुजित किया गया था जहां बैठक में उपस्तित सभी ने 26 जनवरी को स्वतंतरता दिवस के रूप में मनाने का संकल्प लिया तो दोस्तों लाहोर अधिवेशन 31 दिसंबर 1929 इस्वी को हुआ था और इसकी अध्यक्षता जबाहर लाल नेहरू के द्वारा किया गया था तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ओपसन नंबर B हो जाएगा 31 दिसंबर 1929 को लाहोर अधिवेशन हुआ था अगला कॉस्चन है जिन्होंने भारत में लोगों यानि एक आर्थिक योजना की योजना तैयार की थी वो कौन थे दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ओपसन नंबर A M.N. रॉय M.N. रॉय के द्वारा जन्योजना आयोक की भी अस्थापना की गई थी और ये 1938 इस्वी में की गई थी अगला कॉस्चन है संयुक्त राष्ट द्वारा परियावरन एवं विकास पर रियो घोशना को मंजूरी किस वर्स में दी गई थी दोस्तो रियो घोशना को मंजूरी 1902 इस्वी में दिया गया था इसका सही आंसर आप्शन नंबर A हो जाएगा आपको बता दे दोस्तो राष्ट चैयुक्त राष्ट जो है इसका गटन 1945 इस्वी में किया गया था और इसका हेड़क्वार्टर की बात करें तो न्यूँ यूर्क में इस सित है संयुक्त राष्ट का हेड़क्वार्टर अगला कुश्चन है यूएन परियावर्निय गतिवीधियों का समनवयन करने वाला अंतराष्ट ये संगठन कौन सा है तो दोस्तो UN पर्यावर्निय गतिवीधियों का समनवयन करने वाला संगठन संयुक राष्ट पर्यावरन कार्यकरम है इसका सही आंसर option number D हो जाएगा अगला question है भारत के पुर्वी तट में ज्यादतर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है दोस्तो भारत के पुर्वी तट में ज्यादतर जलोर मिट्टी पाई जाती है इसका सही आंसर option number B हो जाएगा जलोर मिट्टी जलोर मिट्टी दो प्रकार की होती है एक होता है बांगर और एक होता है खादर बांगर पुरानी जलोड होती है और खादर नई जलोड मिट्टी होती है अगला कर्शन है बारी दुआप डैस के बीच का छेतर है तो दोस्तों पहले आपको दुआप के बारे में थोड़ा बता दे आपका मतलब पानी होता है यानि कि दो नदियों के बीच का जो जगह होता है जो भूमी होता है उस भूमी को दुआप कहते हैं तो बारी दुआप ब्यास और रावी नदी के बीच इस्तित है इसका सही आंसर हो जाएगा अगला क्श्चन है कोलकता बंदरगा किस नदी पर इस्तित है इसका सही आंसर आप्शन नदी अ हो जाएगा अगला क्श्चन है इनमे से कौन सी भारतिय राज्य सिर्ष पांच वनच्छादित प्रदेशों में सामिल नहीं है तो सबसे पहले तो आप सबसिर्ष पांच वनच्छादित प्रदेश जान लीजिए सबसे टॉप पर है मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बन पाया जाता है मद्य प्रदेश उसके बाद अरुनाचल प्रदेश और फिर चतिस गड़ फिर ओरीशा और उसके बाद महराष्ट है तो इस में से कौन सा उप्शन हो जाएगा जो इस पांच में से नहीं है तो पंजाब हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, बंजाब अगला question है सिंधु और गंगा नदी प्रनालियों के बीच जल विभाजन पर कौन सा सहर इस्थित है? दोस्तो सिंधु और गंगा नदी के बीच अंबाला सहर इस्थित है इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, अंबाला अगला question है निमनलिखित में से कौन सा त्योहार असम में मनाय जाता है तो दोस्तो असम में मनाय जाने वाला त्योहार रोंग कर है कौन सा है रोंग कर इसका सही अंसर हो जाएगा option number C अगला question है दोस्तो आगे के कुछ प्रश्ण math और reasoning के दिये हुए है तो हम आपके लिए math और reasoning का अलग से session लेके आएंगे तो उसमें हम लोग math और reasoning को cover करेंगे अगला question है निमनलिखित में से कौन से विलियन में विद्दूत का चालन नहीं होता है तो alcohol और glucose इन दोनों में विद्दूत का चालन नहीं होता है अब क्यू नहीं होता है तो जान लिजे alcohol और glucose एक carbonic योगिक है और carbonic योगिक विद्दूत का कुछ आलक होता है इसलिए इसमें विद्दूत का चालन नहीं होता तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A अगला question है sword spectrum मेms बैगनी रंग से लाल रंग की ओर क्या होता है तो दोस्तों विचलन घटता है और अफवर्तनांक भी घटता है जब हम बैगनी रंग से लाल रंग की ओर बढ़ते हैं तो और वर्णविक छेपन की बात करें तो वर्णविक छेपन भी घटता है जब कीतरंग देरिया बढ़त तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number a विचलन घटता है और अपपरतनांक भी घटता है जब हम बैंगनी रंग से लाल रंग के और चलते हैं तो अगला question है कोई कार किसी समतल सरक पर त्वरीत होकर अपने आरंभिक वेग का चार गुना वेग प्राप्त कर लेती है इस प्रेकिरिया में कार की इस्थिती जूर्जा कैसी होगी तो दोस्तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number a परिवर्थित नहीं होगी क्योंकि बैग बढ़ने से गती स्थिती जूर्जा इसलिए इस्थिती जूर्जा परिवर्थित नहीं होगी अगला क्वेशन है दो ओम तथा चार ओम प्रतिरोध के दो प्रतिरोधकों को किसी वेट्रिक से संयोजित करने पर यदि ये प्रतिरोधक था तो इसका सही आंसर होगा option number b स्रेनी क्रम में अगला क्वेशन है ब्रॉडबेंड एक उच्छमता संचारन प्रोध्योगी की का उप्योग किस कारण कर रही है इसका सही आंसर option number e हो जाएगा आवरति के व्यापक स्रेनी के लिए दोस्तों आपको बता दें ब्रॉडबेंड जो है यह एक उच्छ स्रेनी का इंटरनेट क करता है इसका सही आंसर हो जाएगा option number b वस्तु के द्रव्यमान पर अगला क्वेशन है निम्लिखित में से कौन सा उपकरन विद्दुत चुम्बकिया प्रेरन की घटना पर आधारित है इसका सही आंसर option number d हो जाएगा generator अगला क्वेशन है किसी अव्तल दरपन पर चितर में दर्साय अनुसार आपतित प्रकास किरन के लिए निम्न आरेक में से कौन सा सही है यह आरेक दिया हुआ है जिसमें अव्तल दरपन बना हुआ है और यह है प्रधान अक्ष के सामानांतर एक किरन जाड़ी है पूछ रहा है इसमें से कौन स सही है दोस्तों जब प्रैधान अक्ष के सामानांतर अफ्दल दर्पन पर एक किरन जाएगी तो वह फोकस से लौट जाएगी तो इसमें option number D में सही दिखाया गया है इसका सही आंसर option number option number D हो जाएगा अगला question है निमनलिखित में से कौन किसी विंदू स्रोथ से उस पर आपतित प्रैकास का समानांतर प्रैकास पुंच बना सकता है तिसका सही आंसर option number A हो जाएगा अव्दल दर्पन और उत्तल लेंस दोनों ही अगला question है 0.23 ग्राम सोडियम को जल से अभिक्रित करने पर मुक्त हाइड्रोजन का आयतन होगा अगर सोडियम 23 ग्राम है तो इसका सही आंसर option number B हो जाएगा 112 मिली अगला question है कौनसी मिट्टी हिमाले की तीन महतोपुर्ण नदी प्रनालियों गंगा सिंधु और ब्रहंपुत्रा के मिट्टी जमाव के कारण बनती है तो दोस्तों जलोर मिट्टी बनती है इसका सही आंसर option number C हो जाएगा अगला question है निमलिखित में से किस योजना का संबंध वित्य मंत्राले से नहीं है इसका सही आंसर option number B हो जाएगा प्रधान मंतरी कौसल विकास योजना इसका संबंध विकास इवं उधमिता मंत्राले से है दोस्तों प्रधान मंतरी कौसल विकास योजना की सुरवात 15 जुल भारत के सम्विधान के निमलिखित में से किस अनुच्छेद में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रापधान किया गया है जिसका सही आंसर आप्शन नमबर ए हो जाएगा अनुच्छेद 108 में अगला क्वेश्चन है भारत में वस्तुरम सेवा कर यानि जियश्टी की सर्वोच दर कितनी है दोस्तो सर्वोच दर 28 प्रतिसत है जबकि नियूंतम दर 0 प्रतिसत है तो इसका सही आंसर आप्शन नमबर भी हो जाएगा 28 प्रतिसत अगला क्वेश्चन है किसी राज्य का राज्य पाल किसके प्रसाद परियंत अपना पद धारन करता है तो दोस्तो राज्य पाल राश्टपती के प्रसाद परियंत अपना पद धारन करता है इसका सही आंसर आप्शन नमबर भी हो जाएगा अगला क्वेश्चन है नक्टी डैम पक्षी अभ्यारन बिहार के кिस जीले में है दोस्तों बिहार के जमुई जीले में स्थी है नक्टी डैम पक्षी अभ्यारन इसकी स्थापना 1877 इस भी में की गई थी तो इसका صحी answer option number B हो जाएगा जमुई और लकर्शन है बिहार विधान सभाग के प्रतम उपाध्यक्ष कौन हुए थे स्री अब्दुलबारी उपाध्यक्ष बने थे जबकि स्री राम दयाल सिंग ये अध्यक्ष थे तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B स्री अब्दुलबारी अगला question है अगला question है निमलिखित में से कौन सा राष्ट विम्स्टेक संगठन का सदस्य नहीं है दोस्तों आपको बता दे विम्स्टेक में टोटल साथ सदस्य है भारत, बांगलादेश, म्यानमार, स्री लंका, थाइलेंड, भूटान और नेपाल तो इसमें मालदीब जो है ये विम्स्टेक संगठन का सदस्य नहीं है इसलिए इसका सही आंसर उप्षन नमबर डी हो जाएगा मालदीब एगला क्वेश्चन है परधान मंतरी मुद्रा योजना की सिसु योजना के तहत अनुमेजरीन की अधिक्तम रासी कितनी है इसका सही आंसर उप्षन नमबर बी हो जाएगा पचास जार अगला question है देश के सरवोच नागरिक पुरुसकार पदम पुरुसकार की सुरुवात निम्लिखित में से किस वर्स में की गई थी इसका सही answer option number C हो जाएगा 1954 निस्पी में पदम पुरुसकार की सुरुवात की गई थी और आपको बता दे दोस्तों 1955 निस्पी में पदम पुरुसकार को पदम भीभूशन पदम भूशन और पदम शिरी में बदल दिया गया था अगला question है निम्लिखित में से किस ने इनकस्टडी उपन्यास लिखी है इसका सही answer हो जाएगा option number D अनीता देशाई के द्वारा इनकस्टडी नामक उपन्यास लिखा गया है अगला question है प्रख्यात संगितकार अर्विंद पारीक निम्लिखित में से किस वाध्यांत्र से संबंदित है दोस्तों अर्विंद पारीक सितार से संबंदित है इसका सही answer option number A हो जाएगा अगला question है निम्लिखित में से किस राजवन्स के सासनकाल को भारते इतिहास का स्वर्णकाल कहा जाता है गुप्त काल को भारते इतिहास का स्वर्णकाल कहा जाता है इसका सही answer option number C हो जाएगा दोस्तों गुप्त काल के समय कला एवं साहित्य में हुई प्रगती के वजह से इसे प्राचीन भारत का स्वणकाल कहा जाता है वित्य विधेयक को प्रस्तूत करने के कितने दिनों के भीतर संसत द्वारा पारित किया जाना होता है तो दोस्तों वित्य विध्यक प्रस्तूत करने के 75 दिन बाद ही सांसर द्वारा पारित किया जाना होता है इसका सही आंसर आप्शन नमबर A हो जाएगा 75 अगला क्वेश्चन है 2011 की जनगर्ना के अनुसार भारत की साखचर्टा दर कितनी है तो दोस्तों 2011 की जनगर्ना के अनुसार भारत की साखचर्टा दर 74.04 परतिसत है इसका सही आंसर आप्शन नमबर C हो जाएगा जबकि अगर आपको बता दे टॉप पे केरल रहा है 93.91 परतिसत के साथ और सबसे लाश्ट पर बिहार रहा है 61.8 परतिसत के साथ अगला कुश्चन है क्रिष्ण राज सागर्बांध को किस नदी पर बनाया गया है जिसका सही आंसर आप्शन नमबर A हो जाएगा कावेरी नदी पर बनाया गया है क्रिष्ण सागर्बांध को अगला कुश्चन है लाइफ और पाई नामक उपन्यास के लेखक या लेखी का निमनलिखित में से कौन है इसका सही आंसर आप्शन नमबर D हो जाएगा यान मार टेल अगला कुश्चन है भारत की संप्रभूता एकता और अखंडता को बनाए रखना उसकी रक्षा करना डैस है दोस्तों ये हमारा मौलिक करतव्य है इसका सही आंसर आप्शन नमबर D हो जाएगा मौलिक करतव्य मौलिक करतव्य संविधान का मूल भाग नहीं था इसे 42 पे संविधान संसोधन 1976 के द्वारा संविधान में जोडा गया अगला कुश्चन है लौड चैंस फोर्ड ने 1919 में जालिया वाला बाग की घटना की जाच के लिए कि समीती का गठन किया था दोस्तों हंटर समीती का गठन किया गया था लौड चैंस फोर्ड के द्वारा इसका सही आंसर आप्शन नमबर D हो जाएगा और अगर कॉंग्रेस की बात करें तो कॉंग्रेस के द्वारा मदन मोहन मालविय समीती का गठन किया गया था अगला कुश्चन है कुना निमनलिखित में से किस देश की मुद्रा है इसका सही आंसर हो जाएगा आप्शन नमबर D क्रोएसिया की मुद्रा है कुना अगला कुश्चन है लौड करजन द्वारा बंगाल विभाजन के निन्ने का बास्तविक कारण किसे माना जाता है दोस्तों इसका सही आंसर आप्शन नमबर C हो जाएगा अंग्रेजों की फूट डालो और राजकरों की नीती के तहट पंगाल का विभाजन किया गया था अगला कुश्चन है इन में से कौन सा जल्डमरू मत्य रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका के एक राज्य के बीच स्थित है जिसका सही आंसर आप्शन नमबर D हो जाएगा बेरिंग जल्डमरू बेरिंग जल्डमरू संयुक्त राज्य अमेरिका का सहर अलास्का एवं रस्या के बीच स्थित है अगला कुश्चन है दूइप समू टियरा डेल फूएगो किस महादूइप में स्थित है तो दोस्तो ये दक्षिनी अमेरिका में इस्थित है टियरा डेल फूएगो तो इसका सही आंसर आप्शन नमबर C हो जाएगा दक्षिन अमेरिका अगला कुश्चन है अफ्रीकी देश घाना की राजधानी कहा है दोस्तो अफ्रीकी देश घाना की राजानी अक्रा है इसका सही आंसर आप्शन नमबर B हो जाएगा अक्रा अगला क्वेशन है मंगोलिया देश निमलिखित में से किस महादूइप में इस्थित है तो ये एसिया में इस्थित है मंगोलिया देश इसका सही आंसर option number C हो जाएगा दोस्तों मंगोलिया देश चीन के साथ सबसे लंबी सीमा साजा करने वाला देश है अगला question है बिहार पंचायत राज अधिनियम कब पारित किया गया था इसका सही आंसर option number D हो जाएगा 2006 में पारित किया गया था बिहार पंचायत राज अधिनियम अगला question है काम के बदले आनाज काडेकरम किस पंचवर्सिय योजना में प्रारंब किया गया था तो ये पाँचवी पंचवर्सिय योजना में प्रारंब किया गया था बी हो जाएगा अगला कुश्चन है अखिल भारतिय बाग अनुवान 2022 नामक रिपोर्ट के अनुसार सरवाधिक बागों की संख्या वाला राज्य कौन सा बना तो सबसे ज़ादा बागों की संख्या वाला राज्य मध्य परदेश बना मध्य परदेश में टोटल 785 बाग है इसका सही आंसर आप्शन नंबर C हो जाएगा अगला कुश्चन है आई सी सी पुरूस एक दिवस्य किरकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा इसका सही आंसर आप्शन नंबर यह हो जाएगा भारत अगला कुश्चन है बिहारी पुरुसकार किस छेतर से सं बंधित है दोस्तों बिहारी प्रुसकार साहित्य से संबंधित है और बिहारी प्रुसकार को केके विला फाउंडेशन के द्वारा स्थुरू किया गया था अगला कर्ष्चन है कौनसा राज्जी महिला ACI Championship Trophy 2023 की मेजवानी करने के लिए तयार है इसका सही आंसर आप्ष्चन नमबर A हो जाएगा जार खंड अगला कर्ष्चन है सात्विक साही राज, रंकी रेडी और चिराग सेटी की स्खेल से संबंधित है तो दोस्तों ये बैडमिंटन से संबंधित है सात्विक साही राज और चिराग सेटी तो इसका सही आंसर आप्ष्चन नमबर A हो जाएगा बैडमिंटन अगला question है विश्वक हुसिहाली रिपोर्ट 2023 में भारत का अस्थान क्या था तो विश्वक हुसिहाली रिपोर्ट 2023 में भारत का अस्थान 126 था इसका सही answer option number D हो जाएगा 126 अगला question है एक जिला एक उतपाद किस केंद्रिया मंतराले द्वारा प्रारंब किया गया है इसका सही answer option number A हो जाएगा ग्रामीन विकास मंतराले के द्वारा एक जिला एक उतपाद काड़े करम सुरू किया गया है अगला question है दोस्तों आगे का कुछ प्रशन मैत का दिया हुआ है तो से हम मैथ के सेशन में कभर करेंगे अगला क्वेशन है निम्लिखित विकल्पों में से कौन सा उपधातू का गुन धर्म है इसका सही आंसर आप्शन नंबर भी हो जाएगा अर्थ चालक दोस्तों उपधातू से कहते हैं जिसमें धातू अधातू दोनों के गुन मौजूद होते हैं अगला क्वेशन है किन कार्वनिक योगी के नाम परतिया ये अल जुरा होता है तो इसका सही आंसर आप्शन नंबर भी हो जाएगा अल्डि हाइड में अगला क्वेशन है निम्लिखित में से किस तत्व के लवन प्राया नीले रंके होते हैं इसका सही आंसर आप्शन नंबर डी हो जाएगा सी यो यानि की कॉपर अगला क्वेशन है नीवू के रसका पी अच मान लगभग होता है तो नीवू के रसका पी अच मान लगभग दो होता है इसका सही आंसर आप्शन नंबर भी हो जाएगा दो ऐसे दो दसमलक चार होता है नीवू और गैस के मिलने से होता है इसका सही answer option number D हो जाएगा ठोज द्रव इबम गैस अगला question है 0.02 ग्राम अनु हाइड्रोजन का NTP पर आइतन होगा तो इसका सही answer option number C हो जाएगा 448 मिली अगला question है रसाइनिक परिवर्तन के साथ होता है दोस्तों आपको बता दे रसाइनिक परिवर्तन एक ऐसा परिवर्तन है जो अपने वास्तपिक रूप से बदल कर बदल जाती है और किसी अन्य पदार्थ का निर्मान करती है और पुना अपने श्वरूप में नहीं बदलती है ऐसे परिवर्तन को हम रसाइनिक परिवर्तन कहते हैं चलिए देख लेते हैं इसमें दिया हुआ है एक नए प्रकार के पदार्थ का निर्मान होता है जो की सही है तूसरा दिया हुआ है निकाई की एंथेल्पी में परिवर्तन होता है ये भी सही है और तीसरा है पदार्थ के रसायनिक गुनों में पडिवर्तन होता है ये भी सही है उप्योगत सभी सही है इसका सही आंसर ऑप्शन नमबर मच्चरों द्वारा फ also कहा उता है इसका सही आंसर ऑस्टन नमबर इयो ओग सभी से planning जहें छए जल इवशन के दूसित होने की वज़से हजा रोग होता है जबकि निमोन एक भी बंधी द्रोग है तो उप्शन नमबर ए हो जाएगा फलेरिया मच्छरों द्वारा फैलती है अगला क्वेश्चन है यदि मेधक टिड़े को खा जाए तो उर्जा स्थान तरन किस दिसा में होती है दोस्तों जब मेधक के द्वारा टिड़ा को खाया जाएगा तो यह प्रात्मिक भोगता से दुइत्यक भोगता की दिसा में होगा इसका सही आंसर ऑप्शन नमबर सी हो जाएगा अगला चूई मूई का पौधा किस कुल का सदस्य है तो दोस्तो चूई मूई का पौधा मेमो सैसी कुल का है इसका सही आंसर ऑप्शन नमबर सी हो जाएगा मेमो सैसी अगला क्वेश्चन है पैप्टिक वर्ण के जीवानू का पता लगाने वाले वैज्यानिक का नाम था दोस्तों पैप्टिक वर्ण जिसे हम पैप्टिक अलसर भी कहते हैं इसका पता लगाने वाले वैज्यानिक रौविन वारेन इभम बैरी मार्शल थे तो इसका सही answer option number D हो जाएगा A और B दोनो अगला question है किसी परितंत्र में अपगटक तो दोस्तों किसी परितंत्र में अपगटक जै पदार्थ को अकार्बनिक रूप में बदल देता है इसका सही answer option number B हो जाएगा अगला question है केव रोक का दूसरा नाम है तो इसका सही answer option number D हो जाएगा रेटी कूलो एंडरो थीलियोसिस अगला question है हैपिटैटिस E के विशानू किसके द्वारा स्थान्तरित होता है दोस्तों हैपिटैटिस E के विशानू दूसित जल के द्वारा स्थान्तरित होता है इसका सही answer option number B हो जाएगा आगे के questions रिजनिंग के दिये हुए हैं जिसे हम लोग रिजनिंग के session में कबर करेंगे दोस्तों अगर आप अमारे चैनल पे नहीं हैं तो subscribe करेंगे अपने दोस्तों से share कीजिएगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में जाएगे